ग्वालियर चंबल संभाग में शिवराज महाराज करेंगे चुनावी आगाज। नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News, आपके साथ मैं हूं नम्रता बुंदेला। MP News के खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मध्य प्रदेश में उपचुनाव की तैयारियां तो जोरों पर हैं। सिंधिया के दौरे को लेकर भी बीते दिनों जो स्वागत सत्कार सिंधिया का हुआ वो सभी ने देखा और पलक पावड़े बिछाकर जिस तरह से सिंधिया का स्वागत हुआ उससे देखा जा रहा है कि महाराज का दबदबा किस तरह से मध्य प्रदेश में बना हुआ है। हमारे संवाददाता संदीप इस वक्त हमसे जुड़े हुए हैं। संदीप, अब ग्वालियर चंबल संभाग में जब शिवराज और महाराज आगाज करेंगे तो किस तरह की ये तैयारियां हैं और क्या कुछ मकसद हो सकता है इस चुनावी दौरे का?
आ, बिल्कुल देखिए नम्रता की मध्य प्रदेश में सत्ताईस सीटों पर उपचुनाव होना है और ऐसे में 16 सीटें ग्वालियर चंबल संभाग से ही आती है। लिहाजा मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने आ, ऑपरेशन अपना ग्वालियर चंबल संभाग शुरू कर दिया है और इसके तहत आ, जो सिंधिया का गढ़ कहा जाता है ग्वालियर चंबल संभाग, जहां पर सोलह सीटें हैं, उपचुनाव होना है, तो जिस तरीके से देखें कि सिंधिया, ज्योतिरादित्य सिंधिया मालवा के दौरे पर आए थे, यहाँ पर उन्होंने कई चुनावी रणनीतियाँ बनाई, लेकिन भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने के लिए शामिल होने के बाद ऐसा पहले पहला मौका है जब ज्योतिरादित्य सिंधिया ग्वालियर दौरे पर जा रहे हैं। यहाँ पर वो एक बड़ी चुनावी रणनीति बनाएंगे और उनके साथ यानी कि खुद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, मध्य प्रदेश बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा सहित तमाम बड़े नेता वहाँ पर होंगे। तो हम कह सकते हैं कि ग्वालियर में भारतीय जनता पार्टी जो है दो से तीन दिनों के लिए डेरा डालने वाली है और तमाम बड़े नेता शिवराज महाराज, वी डी शर्मा सहित तमाम दिग्गज नेता यहाँ पर चुनाव को लेकर जो सोलह सीटों पर उपचुनाव होना है उसको लेकर बड़ी एक रणनीति तैयार करेंगे। साथ ही साथ सदस्यता ग्रहण करने का भी एक कार्यक्रम होगा, जहां पर यह कहा जा रहा है कि सिंधिया के साथ करीब दस हज़ार से अधिक जो कार्यकर्ता हैं, कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं, वो सिंधिया, ज्योतिरादित्य सिंधिया के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण करेंगे। तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि यहाँ पर ज्योतिरादित्य सिंधिया ने मध्य प्रदेश में Kamalnath को करारा झटका देने के लिए अपने ही गढ़ में जो है कांग्रेस को कर, का, जो तगड़ा झटका देने के लिए तमाम जितने भी बड़ी संख्या में कांग्रेसी हैं उनको भारतीय जनता पार्टी में शामिल करने का एक्शन प्लान तैयार कर लिया है। और जिस तरीके से देखें तो ये जो सीटें हैं वो कहीं ना कहीं सिंधिया की प्रतिष्ठा का सवाल भी बनी हुई हैं और ऐसे में इन सीटों को फतेह करना ज्योतिरादित्य सिंधिया के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो गया है। तो कहीं ना कहीं उसी को लेकर अब सिंधिया पूरी तरीके से एक्टिव मोड में नजर आ गए हैं। तो कुल मिलाकर अब महाराज और शिवराज की जोड़ी वो है ऑपरेशन ग्वालियर चंबल संभाग पर, पर फोकस कर चुकी है।
जी बिल्कुल, ना सिर्फ शिवराज महाराज बल्कि बीजेपी और कांग्रेस का भी हर एक कार्यकर्ता इस वक्त एक्टिव मोड में पूरी तरह से नजर आ रहा है, क्योंकि उपचुनाव करीब आ गए हैं और उपचुनाव के करीब आते आते पूरी तरह से तैयारियां करनी है। और इस बार कोरोना वायरस महामारी के चलते बेहद खास तैयारी भी इस बार पार्टियों को करनी है।
और इसीलिए ये तैयारियां भी बेहद खास ही होने वाली हैं। लेकिन संदीप, अगर हम ग्वालियर चंबल की बात करें और साथ ही बीजेपी की अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा फोकस बीजेपी इस वक्त ग्वालियर चंबल संभाग पर कर रही है। तो किस तरह की खास तैयारियां बीजेपी ने ग्वालियर चंबल संभाग को लेकर की है और आखिर क्यों बीजेपी ग्वालियर चंबल संभाग पर ही इतना फोकस कर रही है?
देखिए नम्रता, की सिर्फ भारतीय जनता पार्टी ही नहीं बल्कि कांग्रेस ने भी ग्वालियर चंबल चंबल संभाग में जीत का फॉर्मूला तैयार कर लिया है। एक तरफ अगर हम बात करें बीजेपी की तो भारतीय जनता पार्टी के लिए ग्वालियर चंबल संभाग सबसे महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि यहाँ से 16 सीटें उपचुनाव में हैं और सिंधिया का गढ़ है और सिंधिया समर्थकों ने ही कांग्रेस छोड़कर भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा है। तो कहीं ना कहीं यही सीटें मध्य प्रदेश की सियासत का जो है, जो सियासत की तकदीर है उसका जो नतीजा साबित होगी और वही मुकद्दर तय करेंगी यही सीटें कि आखिर मध्य प्रदेश की सत्ता पर कौन काबिज रहेगा। क्या शिवराज सिंह चौहान अपनी कुर्सी बरकरार रख पाएंगे या फिर एक बार फिर मध्य प्रदेश में Kamalnath की वापसी होगी। तो इसी को लेकर यह यह संभाग ग्वालियर चंबल संभाग है वो काफ़ी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। और देखें तो फिलहाल भारतीय जनता पार्टी काफ़ी मजबूत तो नज़र आ रही है, लेकिन कहीं ना कहीं एक दल बदल का जो विरोध है वो भारतीय जनता पार्टी के सामने चुनौती बन रहा है, क्योंकि कई क्षेत्रों में सिंधिया समर्थकों को काफ़ी विरोध हो रहा है और मंत्रियों का घेराव भी किया जा रहा है, उन पर आरोप लगाए जा रहे हैं कि उन्होंने कांग्रेस के साथ गद्दारी करके सत्ता के लिए, लालच के लिए भारतीय जनता पार्टी का दामन छोड़ा है। तो कहीं ना कहीं उसी विरोध को कम करने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने एक्शन प्लान तैयार कर लिया और जो फॉर्मूला तैयार हुआ है ग्वालियर चंबल संभाग में कमल खिलाने का वो यह है कि पन्ना प्रभारी और संघ प्रचारकों को पूरी तरीके से मैदान में उतारने की तैयारी कर ली है भारतीय जनता पार्टी ने और खुद इसकी अगुवाई जो है ज्योतिरादित्य सिंधिया करेंगे। लेकिन अगर हम कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस भी अब पूरी तरीके से चुनावी मैनेजमेंट में जुट चुकी है और 27 तारीख को एक बड़ी बैठक कांग्रेस करने वाली है जिसकी अध्यक्षता खुद पीसीसी चीफ Kamalnath करेंगे और यहाँ पर चुनावी रणनीति को लेकर फाइनल ड्राफ्ट तैयार किया जाएगा कि किस मुद्दे के साथ कांग्रेस जो है जनता के बीच में जाएगी। और जिस तरीके से देखा जाए तो 27 सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं, तो वहां पर प्रदेश चुनाव प्रभारी और सह प्रभारियों की भी को भी बुलाया गया है Kamalnath में, उनसे तमाम सुझाव लेंगे और काफ़ी एक बड़ा मंथन होगा। तो हम कह सकते हैं नम्रता कि ये जो 27 सीटें हैं, जिस तरीके से चुनाव आयोग ने अक्टूबर में चुनाव होने के संकेत दिए हैं, तो कहीं ना कहीं अब बीजेपी और कांग्रेस दोनों ने अपनी कमर कस ली है और ये 27 सीटें जीतने के लिए अब मध्य प्रदेश में अब वो चुनावी माहौल पूरी तरीके से सजने लगा है, चुनावी बिसात बिछाई जाने लगी है और शिवराज और महाराज दोनों पहले से ही एक्टिव मोड में तो आ चुके थे, लेकिन अब Kamalnath भी पूरी तरीके से सक्रियता दिखाने लगे हैं।
जी बिल्कुल, तो मध्य प्रदेश के सियासी गलियारों में इस वक्त उपचुनाव का माहौल तो बना ही हुआ है, साथ ही खास तैयारियां की जा रही हैं। बीजेपी की, कांग्रेस की, दोनों ही पार्टियों की अगर हम बात करें तो पूरी पूरी तैयारियां अब अपने अंतिम चरण पर भी पहुंच चुकी हैं। सिर्फ प्रत्याशियों के नाम का ऐलान होना अभी बाकी है, लेकिन तैयारियां पूरे अंतिम चरण में पहुंच चुकी हैं। और उपचुनाव आते आते क्या क्या नए नए नजारे सामने आते हैं, इन सारी अपडेट्स के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए MP News. नमस्कार।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।